नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई फिल्म बैंडिट क्वीन को शेखर कपूर ने डायरेक्ट किया था। फिल्म डकैत से पॉलिटिशियन बनी फूलन देवी की कहानी पर बेस्ड थी। इसमें फूलन का किरदार एक्ट्रेस सीमा बिस्वास ने निभाया था। एक्टर गोविंद नामदेव ने इसमें ठाकुर श्रीराम का किरदार निभाया था, जिसने फूलन का शोषण किया था। हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में गोविंद नामदेव ने इस फिल्म पर बात की। उन्होंने बताया कि जब फिल्म की शूटिंग चल रही थी तब फूलन सेट के पास की ही एक जेल में बंद थी। शूटिंग के दौरान डायरेक्टर शेखर कपूर हर दूसरे दिन उनसे सेट से जुड़ी अपडेट शेयर करते थे। एक इंटरव्यू में नामदेव ने कहा कि फिल्म की शूटिंग के दौरान सेट पर एक नियम था, दो दिन की शूटिंग करने के बाद हमने जो शूट किया है वो हमें फूलन देवी को बताने के लिए ग्वालियर जाना पड़ता था। चूँकि फिल्म की कहानी उन्हीं की लाइफ पर बेस्ट थी, तो ऐसे में उन्होंने मेकर्स के सामने यह शर्त रखी थी कि जो भी शूट होगा उनको बताया जाएगा। सेट से एक असिस्टेंट डायरेक्टर हर दो दिन में जाकर उन्हें फिल्म की ब्रीफ देकर आता था। एक दिन सेट पर कॉस्ट्यूम डिजाइनर के तौर पर काम कर रही एक्ट्रेस डॉली ने शेखर कपूर से पूछा कि क्या वो भी फूलन से मिलने जा सकती है, उनसे बात करके उन्हें फिल्म की कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग में मदद मिलेगी। शेखर ने उन्हें हाँ कर दिया और डॉली असिस्टेंट डायरेक्टर के साथ फूलन से मिलने पहुंच गई। नामदेव ने आगे बताया, जब डॉली फूलन से मिली तो फूलन ने उन्हें अपनी पूरी कहानी सुना दी। उन्होंने बताया कि उन पर किस तरह के अत्याचार हुए हैं। यह सुनकर डॉली रोने लगी। उन्हें रोता देख फूलन ने बोला, रो क्यों रही हो? अभी जो मैंने तुम्हें बताया वो सिर्फ पचास प्रतिशत कहानी है। फूलन ने उन्हें डांटते हुए ये भी कहा कि आपको रोना नहीं है, बल्कि मेरी कहानी को लोगों तक पहुंचाना है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।